राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी गोंदिया तालुका की ओर से आयोजित पार्टी पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं की बैठक असोली के बाजार चौक पर सांसद प्रफुल्ल पटेल की उपस्थिति में संपन्न हुई।
सांसद प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि गोंदिया भंडारा जिले में मुख्य रूप से धान की फसल होती है, लेकिन किसानों को धान का उचित दाम नहीं मिलना खेद का विषय है। यह सर्वविदित है कि राकंपा ने किसानों को सात सौ रुपये प्रति धान का बोनस देकर उन्हें आर्थिक संकट से बाहर निकालने की कोशिश की और बाद के शासकों द्वारा उनकी उपेक्षा की गई। एनसीपी आम लोगों की पार्टी है। पार्टी किसानों, खेतिहर मजदूरों और आम नागरिकों को केंद्र बिंदु मानकर लगातार काम कर रही है। लिहाजा सभी आम नागरिक भी एनसीपी कांग्रेस पार्टी की तरफ बड़ी उम्मीद से देख रहे हैं। नागरिकों की समस्याएं बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसे ऐसा बनाने के लिए कार्यकर्ता पहल करें, इससे पार्टी की मजबूती में योगदान मिलेगा। साथ ही सांसद प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि राकंपा को एक घंटे का समय देकर कार्यकर्ताओं को काम करना शुरू कर देना चाहिए, ताकि आने वाले सभी चुनावों का सामना करते हुए पार्टी को और मजबूती मिले। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.